आज हम बात इस वीडियो में करने वाले हैं कोरोना वारंस के बारे में जो आज बहुत चाईना में यह फैल रहा है अब दोस्तो मैं हूं विने और आप देख रहे हैं मगेरा यूटिब चैनल विने-बाइलोजी आज का टॉपिक हमारा Corona Virus, यह आपके स्टडि से नहीं है, बढ़ स्टडि से हट कर आपाई बढ़ा कि इसके वीडियो बनाना चाहिए, तो मैं बनानों वीडियो के उपर अब यह है कि coronavirus क्या है और कहां से आया और कैसे यह चीज हमें आजकल humans को यह human population को affect कर सकती है coronavirus यह ग्रूप ओ वारस है जिसका जो shape है वो crown-like होता है that's why सको बोलते है corona यहाँ पे corona मतलब क्या होता है crown-like तो इसका जो shape है कैसा होता है crown-like that's why सको बोलते है coronavirus coronavirus कोई ऐसा single virus नहीं है यह पूरा एक group of virus है जो कि humans पर attack करता है basically इसकी 7 different varieties हैं इन viruses की हुआ कै था कि 9060 में सबसे पहले यह virus discover हुआ था animals के अंदर फिर 2003 के अंदर चाइना के अंदर पाया गया कि यह जो virus है यह चाइना में आया 2003 के दशक में और वहां पर बहुत सारे लोगों के जाने गई और 2003 के बाद से सन 2020 में चाइना में दुबारा से यह coronavirus एपिर हुआ एक दिक्कत वाली बात यह है कि जो virus 2003 में एपिर हुआ था यह जो वारस अब एपिर हुआ यह वारस पिछले वाले से अलाग है मैंने कहा ना seven different इसके group हैं इसके अब यह नहीं मालूम कि कौन सी class का वारस आज जो है attack कर रहा है चाइना में अब दिक्कत यह है कि यह जो वारस है यह करता क्या है देखे पहले मैं बता दूँ यह वारस जिस person में attack करता है 35-40% chance है कि इसकी death होनी होनी है बाकी god knows तो यहां पर हम बात करेंगे कि वारस जो है effect कैसे करता क्या क्या हमें सब्धनी बतने चाहिए इससे बजने के लिए देखे ऐसा होता है यह वारस जब attack करता है न तो वारस कैसे जो हमें problem होती है जो symptoms अपने देखने को मिलते हैं symptoms बहुत आम से होते हैं इतने आम से होते हैं कि लोग इसको नजर अंदास कर दिया करते हैं जैसे कि जैसे ही coronavirus बहुत किसी person पर टेक करता है तो इसकी cold, sneezing वगारा यह सब coughing वगारा यह सब आय करती है अब यह चीक ना खास नहीं तो common सी बात है तो लोग क्या करते हैं यह जा से यह जो चीज़ है यह human population के लिए बहुत बड़ी दिक्कत की बात है तो यहाँ पर जो यह virus है यह lungs में pneumonia cause कर सकता है, kidney fail कर सकता है, liver खराब कर सकता है और मैंने पहले ही कहा coronavirus जब humans पर टेक करता है तो इसके symptom बहुत ही common से होते हैं जिसमें लोग लगता है कि बहुत आम जैस अधर नहीं है, coronavirus अगर human body पर टेक करता है तो कहीं ना कहीं वो immunity को बहुत जारा गिरादे करता है और कहीं जिनकी immunity बहुत जारा weak है, जिनकी immunity बहुत जारा weak है, सबसे तगड़ा असर यही करा करते हैं, तो guys बात आती है कि कैसे हम इसे बच सकें, देखें बचने का एक ही तर रहे हैं, टच कर रहे हैं किसी डोर के नूप को टच कर रहे हैं तो आप उनकी यूस करें किसी चीज़ को टच ना करें, और कभी भी अगर आप मान लीजे कई मार्केट में जाते हैं आप कोई मीट वगर खरीते हैं तो जब आप मीट वगर खरीते हैं जो आप फिश वगर टच करते हैं जिन हातों से डारेक्ट उसे अपने माउच और नोस पर ना लगाएं घर आएं गरम पानी और साबुन से अप जाना खाने से पहले, कभी भी हाथ अपना जब बाहर से हैं, तो डारेक्ट ऐसे मुवी नाक में ना लगा हैं, पहले हाथ को चितर से धोएं, उसके बाद आप वो चीज करें, अब यहाँ पर हम इसको ठीक नहीं कर सका, देखें, आज के समय पर जो है ना इसकी वैक्सीन की त उसकी तो उससे वो चीज फैल सकती है, तो इसलिए इससे बचने का एक यह तरीका है कि आप जो है, वो साबधानी बढ़ते हैं, क्या है साबधानी बढ़ते हैं, क्योंकि अगर कोरोना वारस किसी वैटक करेगा, तो उस पर सब्सक्राइब को मालूम ही नहीं पढ़ता कि उ टाटा वार बैं, सब बाखेर